नमस्कार दोस्तों, आइए रसायन विज्ञान के पुनः बीस प्रश्नों पर आज फिर बात करते हैं। पहला प्रश्न है, सबसे हल्का तत्व कौन सा है? सही उत्तर विकल्प बी हाइड्रोजन। दूसरा है, कौन सी धातु तत्व द्रव है? कौन सी धातु तत्व द्रव है? सही उत्तर है विकल्प बी पारा। तत्व के ही दो भेद होते हैं, धातु व अधातु, इसलिए यहाँ पे धातु तत्व लिखा गया है। नेक्स्ट है, सबसे हल्का धातु तत्व कौन सा है? सही उत्तर विकल्प सी लिथियम। चौथा है, कौन सा द्रव्य अधातु है? सही उत्तर विकल्प ए ब्रोमीन। द्रव धातु है पारा और द्रव अधातु है ब्रोमीन। नेक्स्ट है, सबसे भारी धातु तत्व कौन सा है? सही उत्तर विकल्प डी ऑस्मियम और सबसे हल्का ये लिथियम हुआ। छठा है, ऊष्मा एवं विद्युत का सबसे अच्छा चालक है। सही उत्तर होगा विकल्प ए चांदी। सातवां है, सबसे अधिक क्रियाशील अधातु है। सही उत्तर है विकल्प ए फ्लोरीन। आठवां है, विद्युत का सुचालक अधातु है। सही उत्तर ग्रेफाइट। धातुएं सामान्यतः विद्युत का सुचालक होती है और अधातु सामान्यतः विद्युत का कुचालक होती है, लेकिन यहाँ है सुचालक अधातु, तो ये होगा ग्रेफाइट। नेक्स्ट है, कौन सी धातु अमलगम बनाती है? सही उत्तर विकल्प डी पारा। दसवां है, सर्वाधिक आयनन विभव वाला तत्व है। सही उत्तर विकल्प ए हीलियम। ग्यारहवां है, पारा किसके साथ अमलगम नहीं बनाती है? सही उत्तर विकल्प बी लोहा। बारहवां है, सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है।
सही उत्तर है फ्लोरीन, सॉरी सही उत्तर होगा विकल्प और विकल्प ए और विकल्प सी दोनों एक ही हो गया है, लेकिन इसका सही उत्तर होगा विकल्प डी फ्लोरीन। फ्लोरीन के विषय में एक और तथ्य हम हम लोगों ने जाना कि फ्लोरीन सबसे अधिक क्रियाशील अधातु है और सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है। तेरहवां है सबसे अधिक तन्य एवं आघातवर्धनीय धातु तत्व है। सही उत्तर विकल्प डी सोना। ये तन्य एवं आघातवर्धनीय है कि इसे पीट कर हम एक पतली तार के रूप में बना सकते हैं, तो ये सोना। चौदहवां है सर्वाधिक समस्थानिक वाला तत्व है। इसका सही उत्तर विकल्प सी पोलोनियम। पंद्रह है किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? ये अधातु है लेकिन धातु जैसी चमक पाई जाती है। सही उत्तर है विकल्प बी आयोडीन। सोलहवां है पारा को किस पात्र में रखा जाता है? सही उत्तर विकल्प बी लोहा। लोहा के पात्र में रखा जाता है क्योंकि पारा लोहा के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, यानी लोहा के साथ अमलगम नहीं बनाता है। सत्रहवां है होमियोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है? सही उत्तर विकल्प सी लोहा। नेक्स्ट है क्लोरोफिल वर्णक में कौन सी धातु पाई जाती है? सही उत्तर है विकल्प बी मैग्नीशियम। होमियोग्लोबिन में लोहा, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम। उन्नीसवां है संचायक बैटरी में कौन सी धातु पाई जाती है? सही उत्तर विकल्प डी सीसा। बीसवां है किस धातु का गलनांक इतना कम होता है कि वह हाथ में ही पिघल जाती है? सही उत्तर है विकल्प डी ए एवं बी, अर्थात सॉरी इसका होगा विकल्प यहाँ सी होगा, बी के बदला सी पढ़ेंगे तो इसका सही उत्तर होगा गैलियम और सीजियम। गैलियम और सीजियम दो धातु है जिनका गलनांक इतना कम होता है कि वह हाथ में ही पिघल जाती है। तो ये था विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए केमिस्ट्री के अति महत्वपूर्ण प्रश्न जिसका हम लोगों ने अभ्यास किया। अगर आप इसी प्रकार के और रसायन विज्ञान के पाठ चाहते हैं, भाग चाहते हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, दोस्तों मित्रों के बीच शेयर करिए और कमेंट करिए कि हमारा ये प्रयास कैसा चल रहा है और 20 प्रश्नों में आप कितना सही कर पा रहे हैं।